कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
आप देख रहे हैं खबर एनडीटीवी, रिश्ता हर खबर से।
ई रिक्शा में बदलिए, तो एक बड़ा काम है जो संपूर्ण दिल्ली वासी का कर्तव्य बनता है। और सरकार इस काम को नहीं कर रही है तो निश्चित तौर से उस पर दबाव बनाया जाना चाहिए, क्योंकि कोई ई रिक्शा का मालिक जो होगा उसके पास तो ये समस्या बनी हुई है, यहाँ पर कोई चार्जिंग पॉइंट नहीं है, पार्किंग पॉइंट नहीं है, उसके साथ दुर्व्यवहार है। तो इन सारी समस्याओं का निदान संगठित होना है। इन सारे लोगों को यह जन सवाल है, जन सरकार का सवाल है और हम इस आंदोलन का पूरा पूरा समर्थन करते हैं। आज चूंकि मुझे आना था इस कार्यक्रम में, यह कार्यक्रम आगे तक चलेगा, लेकिन मैं आज निवेदन करने आया हूं इसलिए कि 77 से लेके 1977 से लेके आज तक मैं छात्र जीवन से लेकर के आज तक George Fernandes को अपना नेता माना और George Fernandes का आज निधन हो गया है। जो गरीबों की लड़ाई लड़ते रहे, अंतिम व्यक्ति की लड़ाई लड़ते रहे। इस देश में जननायक कर्पूरी ठाकुर, राजनारायण, George Fernandes, देवीलाल, गांव खरे चौधरी चरण सिंह, इन सारे लोगों ने गांव खेत खलिहान की लड़ाई लड़ी और उसी गांव खेत खलिहान से ये दिल्ली बना है। ये दिल्ली में कोई ऐसी चीज नहीं है जो कई गुना चीजों को परिवर्तित करता हो। खेत में एक बीज डालते हैं तो उससे 1000 बीज पैदा लेता है। यहाँ फैक्ट्रियां हैं, 1 किलो लोहा डालते हैं तो एक ही किलो सामान बाहर निकलता है, लेकिन गांव की जो फैक्ट्री है उसमें एक बीज डालते हैं तो 1000 बीज पैदा होता है। तो गांव से ही देश बना है, दिल्ली बना है।
और वहीं से जो यहाँ बेरोजगारी के कारण दिल्ली को संवारने के लिए, दिल्ली को बनाने के लिए खेत खलिहान से ही निकल करके बाहर जो आए हैं वो दिल्ली को भी संभाल रहे हैं। और उनका जीवन बड़ा नारकीय है यहाँ, न रहने का, न खाने का, न पानी का, न बिजली का। ये विपरीत परिस्थिति में रह करके इन अट्टालिकाओं को बल देते हैं, इन शक्तियों को सजाते हैं, संवारते हैं। इसलिए प्रवासी सेना के लोगों को यह छाती ठोक करके कहना चाहिए, हमने दिल्ली को बनाया है, तुम भोग रहे हो, हमने अपने श्रम से इसको खड़ा किया है। और चकमा देने वाले आते हैं, राजनीति में चकमा देने वाले बहुत लोग आते हैं, तो आप अपनी ताकत से, सांगठनिक क्षमता से उसका जवाब दे सकते हैं। लेकिन George Fernandes कर्नाटक में जन्मे, बॉम्बे के फुटपाथ पर राजनीति शुरू किया, बिहार ने उनको पूरी ताकत दी, क्योंकि गरीबों की लड़ाई लड़ते थे, अंतिम व्यक्ति की लड़ाई लड़ते थे। और आज उन्होंने अपना अंतिम सांस लिया। होश संभालने से लेकर के अंतिम सांस तक अंतिम व्यक्ति की लड़ाई महानायक के रूप में गरीबों, श्रमिकों के हितों की लड़ाई के लिए वे जीवन भर संघर्षरत रहे। पिछले कई सालों से बीमार थे, कष्ट में भी थे। एक तरह से हम समझते हैं कि मुक्ति मिली है। अटल बिहारी वाजपेयी, George Fernandes और करुणानिधि, ये पिछले 6 महीने में ये 3 बड़ी हस्तियों का भारतीय राजनीति से उठ जाना निश्चित तौर से एक कष्ट का विषय है, लेकिन जीवन की इस प्रक्रिया को, इस सत्य को कोई झुटला भी नहीं सकता, स्वीकार करना पड़ता है। और मैंने तो George Fernandes को 77 से लेके आज तक जिया। सुबह से हम वहीं थे, अभी फिर जाएंगे उन्हीं के यहाँ। तो अंतिम क्रिया में लोगों को शामिल होना चाहिए, इसलिए हमने मनोज भाई से भी आग्रह किया, इस आंदोलन को और आगे धारदार बनाया जाएगा। हम आपके हर संघर्ष के साथ हैं, क्योंकि यह गरीबों की लड़ाई है, George Fernandes के सपनों की लड़ाई है। ये लड़ाई अंतिम दौर तक, अल्टीमेट रिजल्ट तक हम पहुंचाने का काम करेंगे। और इस महानायक को श्रद्धांजलि के तौर पर आज आपसे अनुरोध है कि आप आज अपना अनशन तोड़ें और हम गरीबों के इस लड़ाई को इस और धारदार बनाएंगे, उनके इसके आंदोलन के और तरीकों को तय करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं, यह हमारे लिए गर्व का विषय है कि सोशलिस्ट इंटरनेशनल का ये चेयरमैन भी रहे हैं, अंतरराष्ट्रीय समाजवादी जो फेडरेशन है उसके भी इस धरती से, हिंदुस्तान की धरती से उसका प्रतिनिधित्व इन्होंने अंतरराष्ट्रीय सोशलिस्ट संगठन का भी किया है। यह एक ऐसे महानायक का जो दुनिया के मजदूरों की लड़ाई लड़ते रहे, गरीबों की लड़ाई लड़ते रहे, आज उनका अंत हुआ है। और सभी पॉलिटिकल पार्टी के लोग आ रहे हैं, सुबह से ही वहाँ है, तो अंतिम क्रिया उनका परसों सुबह होने वाला है। कल दिन भर जनता के लिए उनके शव को रखा गया है दर्शन के लिए। आप लोग भी आए, पंचशील पार्क में उनका रखा गया है। और हम मनोज राय से पुनः अनुरोध करेंगे कि इनका अनशन समाप्त करें और ये श्रद्धांजलि के तौर पर हम आज इस सभा का आयोजन अंतिम दौर में जो आज तीसरा दिन है, तो जॉर्ज जैसे महानायक को, चूंकि जॉर्ज जैसे लोग मरते नहीं हैं, जॉर्ज की कृतियां अमर रहेगी। जॉर्ज फुटपाथ पर सोते थे, लेकिन वही जॉर्ज जो मुंबई के फुटपाथ पर सोते थे, जब सड़क पर, मुंबई के सड़क पर खड़े होते थे तो मुंबई बंद हो जाया करता था। इसलिए जॉर्ज के नाम से चाहे वो सड़क पर रहें या संसद में रहें, जॉर्ज की अहमियत, एक बार अकेले संसद में आए थे एसके पाटिल को हरा करके, तो उस समय कांग्रेस के बड़े लीडर, संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे देवकांत बरुआ, जो कहते थे India is Indira and Indira is India. तो उन्होंने चापलूसी में कहा कि there is no opposition, अब कोई विपक्ष नहीं है। तो इंदिरा जी बहुत समझदार थे और पक्ष विपक्ष को समझते थे। इंदिरा जी ने तुरंत कहा, if George Fernandes is in the parliament, opposition is there.
यानी जॉर्ज जहां है अकेले प्रतिपक्ष है, इसलिए George Fernandes सड़क पर हो या संसद पर हो, जॉर्ज अंतिम व्यक्ति की लड़ाई के लिए पक्ष का पहाड़ था और उस महानायक का एक पार्थिव नश्वर शरीर तो नष्ट हुआ है, लेकिन विचारों की धारा दुनिया में 1974 का रेल आंदोलन जो मजदूरों का था दुनिया में जाना जाता है, वह एक इतिहास है। इसलिए George Fernandes के इस शोक सभा के अवसर पर हम कहेंगे कि जॉर्ज बार बार इस पृथ्वी पर जन्म लेंगे, जब तक यहाँ अमीरों और गरीबों के बीच एक ब्रिज नहीं होगा।
कर लिया। यही है वो।
क्योंकि आज आपको मालूम है कि 6 घराने के पास, इस देश के 6 घराने के पास 60% धन है, 40% धन में 125 करोड़ लोग हैं। 6 आदमी के पास 60% और तो ये गहराई बढ़ते जा रही है, ये दूरी बढ़ते जा रही है। इसलिए जॉर्ज को बार बार जन्म लेना होगा और जॉर्ज के मानने वाले को अंतिम व्यक्ति की लड़ाई, चाहे रिक्शा हो, खोमचा हो, ठेला हो, मजदूरों के, श्रमिकों के हितों की लड़ाई लड़नी पड़ेगी और यही सच्ची श्रद्धांजलि होगी इस महानायक को। तो ऐसे ही मौके पर मैं मनोज राय जी से अनुरोध करूंगा कि जॉर्ज को अपना श्रद्धा सुमन अर्पित करते हुए अपने अनशन को समाप्त करें। जय हिंद। George Fernandes अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे। George Fernandes अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे। धन्यवाद।
आप देख रहे हैं खबर एनडीटीवी, रिश्ता हर खबर से।